फाइनली ग्लोबल में MIUI 14 का अपडेट स्टेबल वाला रोल आउट होना शुरू हो चुका है, जो कि मैं यूज कर रहा हूँ अपने Poco F4 के डिवाइस के अंदर, जो कि 14.0.2 है। और अगर इसका चेंजलॉग की बात करें ना, तो चेंजलॉग में आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता, बट एक्चुअली में क्या कुछ दिया गया है वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और आपने मेरा MIUI 14 का चाइना रोम का रिव्यू देख रखा है तो आपको आइडिया भी लगेगा कि एक्चुअली में इन्होंने क्या ऐड किया है MIUI 14 के अंदर। अगर एक शब्द में कहा जाए कि MIUI 14 में क्या कुछ नया है, तो ये वही बात हो गई कि साबुन की शक्ल में बेटा टूटो निकला झाग, क्योंकि यहाँ पे क्या कुछ है वो तो पता चलेगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पसंद आता है लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिएगा, और जब इंडिया में अपडेट आएगा तो उसका भी वीडियो मिलेगा, लेकिन उसके लिए वेट करें। तो यहाँ पे आपको स्टिल गूगल के डायलर मिलने वाले हैं, जैसा कि आप लोग सोच रहे हो कि MIUI का डायलर कब आएगा, बट अभी तक देखने को नहीं मिला है। अगर हम आते हैं अपने सेटिंग के अंदर तो आपको दिखाई देता है MIUI ग्लोबल 14.0.2, और यहाँ पे आपको डिटेल्ड एंड इन्फो, जो कि पहले ऑल एस्पेक्ट्स था, अब ये नाम चेंज हो चुका है। यहाँ पे अप टू फाइव जी का मेमोरी एक्सटेंशन मैंने कर रखा है, जो कि अब इनेबल हो चुका है। एंड्रॉयड 13 पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि पहले हमें क्या मिलता था एंड्रॉयड ओनली ऑन 12 पे। तो यहाँ पे MIUI 14 Android 13 पे हमारा आ चुका है, जिसमें सिक्योरिटी पैच आपको दिसंबर का ही देखने को मिलता है, यानी 1 ईयर ओल्ड आप, आप कह सकते हो इसे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको वही नॉर्मल से चीज़ें देखने को मिलेगी। यहाँ पे 13 के जगह 14 का लोगो आपको नज़र आ जाएगा। बाकी बैक आने के बाद इसके सेटिंग के जो आइकन है वो थोड़े से बड़े और कलरफुल हो चुके हैं, जो कि आपको शायद अच्छा लग सकता है। क्या है ओपिनियन इन सेटिंग के आइकन के बारे में बताना, बट ओवरऑल यूजर इंटरफेस आपको MIUI 13 जैसा ही देखने को मिलता है। और यहाँ पे हल्का सा मुझे स्मूथनेस में इंप्रूवमेंट देखने को मिला, जो कि एक्चुअली में गूगल का जो एंड्रॉयड 13 है वो एंड्रॉयड 12 के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ रहा है। तो वो चीज़ें यहाँ पे आपको फील होती है इस MIUI के ऊपर, जो कि एक अच्छा यूजर एक्सपीरियंस आपको प्रोवाइड करेगा। बाकी यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि स्पेशल फीचर्स का जो टैग नज़र आता था वो आपको दिखाई नहीं देता, वो अब ऐड हो चुका है एडिशनल के अंदर, जहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है floating window, memory extension, second space, जो कि यहाँ पे स्पेशल फीचर्स का टैग लगा हुआ है। बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग 100 वगैरह ये सारी चीज़ आपको पता ही है। ग्लोबल रोम है, ऑफिशियल है, तो भाई यहाँ पे मैंने OTA किया है, तो सारे लैंग्वेज का सपोर्ट भी आपको मिलेगा। फ्लोटिंग विंडो के अंदर साइड बार हमारा मूव हो चुका है, और साइड बार में पहले सिर्फ और सिर्फ हमें एक ही देखने को मिलता था फ्लोटिंग विंडो का फीचर्स, बट MIUI 14 के चाइना रोम में दो इनेबल होते हैं। तो चलिए यहाँ पे चेक करते हैं कि क्या यहाँ पे भी हमें दो देखने को मिलते हैं या नहीं। तो जी हाँ, आपके दो फ्लोटिंग विंडो यहाँ पे आसानी से काम कर रहे हैं, और जैसे आप स्वाइप डाउन करोगे दोनों पॉपअप के रूप में आपके एज पे है जो चिपक जाते हैं, कुछ इस तरीके से, जैसे कि फेसबुक का मैसेजिंग ऐप है जो काम करता है। तो कुछ इस तरीके से ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है फ्लोटिंग विंडो के अंदर। दो से ज़्यादा आपके एक्टिवेट नहीं होते, जैसे कि मैं किसी और एप्लीकेशन को एक्टिवेट कर दूँ, जैसे कि हम किसी और को भी ले लेते हैं, हम अपने नोटपैड को ही लेते हैं ना, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्लोज हो जाएगा, देख सकते हो कांट ओपन दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मैं दोनों को फिलहाल ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे ओपन करता हूँ तो एक यहाँ पे बंद होगा और दूसरा यहाँ पे चालू हो जाएगा, यानी मैक्सिमम सिर्फ और सिर्फ दो ही यहाँ पे काम करने वाले हैं, इससे ज़्यादा यहाँ पे आपको वर्किंग देखने को नहीं मिलता। इसके बाद आप देखो कि एडिशनल सेटिंग में जो हमारा मेमोरी एक्सटेंशन बाय डिफ़ॉल्ट पहले रहता था, इसे अब अप टू आप फाइव जी तक कर सकते हो। जब भी आप चेंज करोगे एक बार सिस्टम को रिबूट करना पड़ेगा। लेकिन अपडेट करने के बाद भी यहाँ पे आप देखो लॉन्चर के अंदर भी कमी है, क्योंकि यहाँ पे आपको total RAM plus free RAM देखने को मिल रहा है, बट मेमोरी एक्सटेंशन का क्या एक्स्ट्रा है वो यहाँ पे नज़र नहीं आता, जबकि MIUI लॉन्चर के किसी किसी डिवाइस में ये चीज़ देखने को मिलता है। तो पोको लॉन्चर जब तक अप टू डेट नहीं होता नया वाला MIUI 14 से कंफर्टेबल, जब तक ये चीज़ें शायद आपको देखने को ना मिले। इसके बाद ऐप्स ओपनिंग एंड क्लोजिंग तो यहाँ पे है जो कि पोको लॉन्चर 4.0 के साथ है, बट आइकन एनिमेशन स्टिल आपको देखने को यहाँ पे नहीं मिलता। और वहीं पे पोको लॉन्चर वर्जन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो पोको लॉन्चर में आपको क्या देखने को मिलता है वर्जन। तो ये रहा हमारा होम लॉन्चर और ये है हमारा पोको लॉन्चर का वर्जन जो कि 4.38.1.5544 नज़र आता है, जो कि सबसे लेटेस्ट वाला है। और यहाँ पे आप देखोगे कि एक चीज़ यहाँ पे ऐड हो चुकी है जो कि सिस्टम नेविगेशन बार, जो कि इंडिया में मैक्सिमम जितने भी डिवाइसेज है ना जिनमें पोको लॉन्चर रहता है उनका फुल स्क्रीन जेस्चर्स हमें देखने को मिलता था एडिशनल के अंदर, बट यहाँ पे आपको दिखाई देता है कहाँ पे, तो इस जगह पे। बाकी सारे सेटिंग्स वगैरह वही सेम टू सेम देखने को मिल रहे हैं। और मैंने एक अपकमिंग फीचर्स का वीडियो बनाया था MIUI 14 का, जिसमें बताया था कि यहाँ पे मोनेट थीम इंजन को ऐड किया गया है, लेकिन इस पोको लॉन्चर की वजह से वो चीज़ आपको नज़र नहीं आती, वो सिर्फ और सिर्फ आपको सिस्टम लॉन्चर में ही नज़र आएगा। तो मोनेट इंजन जो पहले था ना MIUI 13 के ऊपर, सेम उसी तरीके से फीका फीका सा, किसी काम का नहीं, वही चीज़ आपको नज़र आएगी। नोटिफिकेशन के अंदर भी यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं किया गया, ना ही ग्रुप नोटिफिकेशन वगैरह दिया गया, ना ही यहाँ पे कुछ भी चेंज है, सब कुछ पहले जैसा ही नज़र आएगा। उसके बाद डिस्प्ले, जहाँ पे आपने हमेशा नोटिस किया कि इंडिया में जब भी अपडेट आता है या चाइना में जब बिग एंड्रॉयड अपडेट आता है एंड्रॉयड 11 से 12, 12 से 13, तो हमारा डार्क मोड काम करना बंद कर देता है इंडिविजुअल ऐप वाला। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ें बाय डिफॉल्ट फिक्स रखी गई है पहले अपडेट के अंदर ही, तो ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि चलो यहाँ पे इसे फिर से बग के रूप में इंट्रोड्यूस नहीं किया गया। बाकी वही सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है और यूज करते समय रियली में आपको रोम काफ़ी स्मूथ फील करवाता है। वहीं पे गूगल सिक्योरिटी ऐप अपडेट की बात करें ना, तो ये अभी तक यहाँ पे नवंबर का ही देखने को मिल रहा है, जबकि इंडिया में कई सारे डिवाइसेज को 1 जैन का मिल चुका है, जिसका वीडियो मैंने आपको दिया था। और MIUI 14 के अपडेट के बाद आपको कुछ यहाँ पे सिस्टम के ऐप्स के अपडेट नजर आएंगे, जो कि आप अपडेट कर लेना। उसके बाद आपको ज़्यादा कुछ तो नजर नहीं आएगा, लेकिन हाँ दिखाई देगा। कैमरे के अंदर कुछ भी मुझे चेंज यहाँ पे देखने को नहीं मिला, सब कुछ पहले जैसा ही काम कर रहा है, नथिंग यहाँ पे स्पेशल आपको नजर आता है। वहीं पे थीम स्टोर की बात करें तो थीम स्टोर का वही यूआई है जो कि मैंने कुछ टाइम पहले बताया था कि सिस्टम ऐप अपडेट के बाद ऑटो चेंज हो जा रहा है, तो वही चीज़ आपको यहाँ पे जो देखने को मिलती है, जिसमें कुछ खास फर्क नहीं पड़ता। हमारा जो सिक्योरिटी ऐप है ये अपडेट होकर 7.4 जा चुका है, जिसका मैंने सिस्टम ऐप अपडेट वाले वीडियो में बताया था कि आपको अपकमिंग मिलने वाला है और ये MIUI 14 के साथ बाय डिफॉल्ट आपको देखने को मिलेगा। बैटरी के अंदर हमें एक टैब देखने को मिला था, जिसे क्लिक करके हम चेक कर पाते थे कि भाई चार्ज कैसे करना है, हीट को कैसे मैनेज करना है, बैटरी हेल्थ कितना है। वो चीज़ें यहाँ पे ग्लोबल में नहीं गई है, क्योंकि ये जो मैं रोम यूज कर रहा हूँ ग्लोबल वर्जन है, EEA का, यूरोप का है, जबकि इंडिया में तो अभी तक कोई भी टेस्टिंग शुरू हुई है बट स्टार्ट नहीं हुआ है, मिला भी नहीं किसी को। तो उसी का ये अपडेट है जो कि मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। साथ साथ नीचे कर आते हैं तो यहाँ पे आप देखो एक स्क्रीन ऑन टाइमिंग यहाँ पे है, जबकि बहुत सारे डिवाइसेज के अंदर स्क्रीन ऑन टाइमिंग रिमूव हो गया है। पता नहीं MIUI 14 में ठीक करेंगे या फिर नहीं करेंगे। वहीं पे गेम टर्बो जिसके अंदर कोई भी चेंज नहीं किया गया, जैसा आपको गेम टर्बो पहले देखने को मिला था ना, सेम वही गेम टर्बो आपको स्टिल अभी भी देखने को मिल जाता है, जो कि नथिंग स्पेशल के साथ आता है। लेकिन वहीं पर अगर बाकी तो चीज़ों की बात करते हैं कि क्या कुछ और कैसे नज़र यहाँ पे आ रहा है, तो कंट्रोल सेंटर वही है, लेकिन यहाँ पे आपको म्यूजिक प्लेयर और बाकी स्मार्ट हब का ऑप्शन देखने को मिला था, जो कि यहाँ पे MIUI 14 में ऐड नहीं किया गया। ये सिर्फ सिर्फ चाइना में ही हमें नज़र आ रहा है। तो कंट्रोल सेंटर पहले जैसा ही है, कुछ भी यहाँ पे स्पेशल दिखाई नहीं देता। अब आते हैं थोड़ा गैलरी के ऊपर। तो जैसे कि इंडिया में जो भी अपडेट आ रहा है उन सभी में यहाँ पे गूगल फोटो स्टोरेज को ऐड कर दिया गया, यानी जो भी फोटो अपलोड करोगे वो गूगल फोटो पे जाएगा, गूगल स्टोरेज पे जाएगा। सेम चीज़ें यहाँ पे भी आ गई है ग्लोबल के अंदर भी। और जब फर्स्ट टाइम इसे आप अपडेट करोगे ना, ये चीज़ आपको नज़र नहीं आएगा, लेकिन जैसे सिस्टम के ऐप्स को अपडेट कर लोगे ये आपको जो दिखाई देने लग जाएगा। तो ये जो फीचर्स है MIUI 14 और 13 दोनों यूजर्स को मिल रहा है डे बाई डे करके धीरे धीरे, तो ये आपको मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देखो कि हमें कई सारे सिस्टम ऐप्स के अपडेट देखने को मिले, जो कि मैंने अपडेट यहाँ पे किया। और ये है हमारा चार्जिंग स्पीड, जो कि काफ़ी अच्छा है, 16 मिनट में 49 चला जाता है। अनटू हमेशा इसका बिगड़ा हुआ रहता है, कभी 60, कभी 50, कभी 68, तो सेम उसी तरीके से है। और यहाँ पे गीकबेंच काफ़ी अच्छा खासा स्कोर है, कोई कमी नहीं लगी मुझे इसके अंदर। 100 पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल में आप देखो मैक्स 2,62,000 और मिनिमम 2,28,000 है। वहीं पे गेम टर्बो के अंदर ऐड करने के बाद 3,01,000, उसके बाद मिनिमम 2,61,000 है। तो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे रिजल्ट आपको शो करता है, जिसमें मुझे कोई कमी नहीं लगी। एल वन का सपोर्ट आपको मिलना ही मिलना है क्योंकि ग्लोबल रोम है। लेकिन यहाँ पे जैसा कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि फाइव जी सपोर्ट आया या नहीं, तो मैं जहाँ पे वहाँ पे फाइव जी नेटवर्क तो आया नहीं है और कुछ भी मुझे स्पेशल फाइव जी से रिलेटेड सेटिंग देखने को नहीं मिला। जो जैसा था पहले सेम टू सेम वैसा ही अभी भी यहाँ पे नज़र आता है। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि कुछ भी चेंज देखने को नहीं मिलता फाइव जी से रिलेटेड। लेकिन सिस्टम ऐप अपडेट में आप जाओगे MIUI 14 के बाद तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको जो परमिशन देना पड़ेगा, एग्री करना पड़ेगा, जो कि पहले नज़र नहीं आता था 13 पे। तो ये भी एक छोटा सा नया चेंज आपको यहाँ पे नज़र आएगा। साथ ही साथ एल्बम के अंदर आप इधर स्लाइड करोगे तो एक नया नाम देखने को मिलेगा, जो कि पहले डिफरेंट नाम के साथ आता था, अब यहाँ पे थोड़ा डिफरेंट नाम आपको है जो देखने को मिलता है। वहीं पे गैलरी के किसी भी फोटो को एडिट करने आते हैं ना, तो यहाँ पे भी कुछ भी नया नहीं देखने को मिलता, सब कुछ पहले जैसा है। लेकिन कुछ कुछ यूजर्स को ग्लोबल में और इंडियन यूजर्स को यहाँ पे फ्रूट के अंदर कई शेडो को रिमूव करने का फीचर्स देखने को मिला है। तो ये पता नहीं कब तक ये लोग देंगे, बट स्टिल ये चीज़ें आपको अभी देखने को नहीं मिलती। तो टोटल यही सब कुछ आपको यहाँ पे चेंज नज़र आता है। और एंड्रॉयड 13 होने की वजह से कुछ भी यहाँ पे एक्स्ट्रा नया एडवांटेज आपको देखने को नहीं मिलेगा। और वहीं पे MIUI 14 के जो एक्स्ट्रा वॉलपेपर यूज किए गए थे ना, वो आपको यहाँ पे प्रोफाइल, उसके बाद यहाँ पे वॉलपेपर के सेशन में देखने को मिलते हैं, जो कि ये चीज़ आपने देखा होगा कि MIUI 14 के साथ नए नए वॉलपेपर आए हैं। तो ये सारे कलेक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जो कि आप यहाँ से एक्सेस है जो कर सकते हो।
बाकी रही बात यहाँ पे डेली लाइफ के यूजेज के बारे में, तो हाँ रियली में ये रोम आपको स्मूथ फील करवाने वाला है, काफ़ी अच्छा फील आएगा। लेकिन वहीं पे अगर नए चीज़ों की बात करें ना, तो सिर्फ और सिर्फ हम यहाँ पे कह सकते हैं एक शब्द में कि MIUI 13 को 14 बनाया गया है और नॉर्मल दो चार चीज़ें ऐड करी गई है, क्योंकि चाइना में बहुत कुछ आया था बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी हमें देखने को नहीं मिलता। वहीं पे आप देखो कि जो सुपर आइकन का फीचर था ना, वो भी हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है पोको लॉन्चर के साथ, नए सुपर फोल्डर वगैरह का कुछ भी स्पेशल देखने को यहाँ पे मिलता है। वहीं पे ऐप ड्रॉअर के अंदर आओगे तो कुछ एक्स्ट्रा फालतू के ऐप जरूर मिल जाएंगे, जैसे कि आप एक सेफ्टी का आपको दिखाई देता है, स्पॉटिफाई देखने को मिलेगा, जीली का देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एक दो और, जो कि एक गेम सेंटर है, और एक गेम सेंटर तो भाई परमानेंट हो गया सिस्टम ऐप के रूप में, जिसे आप अनइंस्टॉल भी नहीं कर सकते, क्योंकि स्टार्टिंग में जब ये अपडेट आता था MIUI 13 का, उसमें ये सिर्फ APK के रूप में आता था, बट अब ये परमानेंट यहाँ पे हो चुका है। तो एक दो एक्स्ट्रा ब्लॉटवेयर जरूर यहाँ पे आ गए हैं फीचर्स के रूप में, आप समझ लो। बाकी कुछ यहाँ पे नया देखने को नहीं मिलता। तो आपने ये अपडेट किया या नहीं बताना कमेंट करके, क्या आप इसे सेटिस्फाइड हो या फिर नहीं। मुझे तो जहाँ तक है कि भाई आप निराश ही होने वाले हो, क्योंकि MIUI 14 में वो चीज़ ही आया था और वो भी हम इंडियन और ग्लोबल यूजर से आई थिंक छीन लिया गया, स्पेशली पोको यूजर्स के साथ। तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है। बट आपका ओपिनियन मेरे लिए मैटर करता है, और जब ये इंडिया में अपडेट आएगा ना तो उसका भी मैं वीडियो दूंगा, बट अभी तक कोई अपडेट आया नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ग्लोबल का ही है। तो ये सामने रहा आपके सामने MIUI 14। Thanks for watching, bye bye.